तो हमारा आज का टोपिक है ट्रिग्नोमेट्रिक रेश्योज ओफ सम एंड डिफरेंशिज ओफ टू एंगल्स ठीक है? यह हमने एक यूनिट सर्कल ले लिया बच्चो और यहां पे हमें पता है कि जो कॉर्डिनेट है वो मैं ले रहा हूँ इस पॉइंट पे कॉर्डिनेट वन कॉमा जीरो ठीक है? क्यों क्योंकि हमें पता है कि यहां के जो कॉर्डिनेट है वो होते हैं बुच्चो कोस थिटा कोस एक्स कॉमा साइन एक्स ठीक है भई? इसलिए इनिशिल पॉइंट पे आपको यस और नो बोलने की जुरूद नहीं है अभी आप ज़स्ट सुनो ठीक है? वन कॉमा जीरो है और अपना साथ की साथ नोट बुक में इसको नोट भी करते रहो ठीक है? अब क्या हुआ बच्चो के यहां पे वन वन कॉमा जीरो है और जैसे के पार्टिकल हमारा सर्प्लर मोशन कर रहा था ना तो पार्टिकल माल लो के हमारा पहुचा इस जगह पे लेट अस कंसीडर के पार्टिकल हमारा यहां पे ठीक है बच्चो और अगर पार्टिकल यहां पे आ गया तो इस जगह कि हम जो पोजिशन है पार्टिकल की उसको माल लेते पीवन ठीक है बई? क्या मान लिए हमने उसको पीवन मान लिया प्लियर और अब यह वाला जो एंगल होगा ना इतना यह इतना एंगल बनेगा यहां पर दूसरा बच्चो मैं यहां से ले करके और इतनी जो आर्क बनेगी न या फिर एंगल बनेगा उसको मैं नाम दे देता हूँ A का बच्चो ठीक है? यानि कि यह इतना A एंगल बना है इस पॉइंट को हम ले लेते हैं P1 अब P1 पॉइंट पे जो हमारा एंगल होगा वो क्या होगा बच्चो अगर यहां तक जितना एंगल होगा ना अगर मालो हमने जब पहले कुछ T रिशोज के कुछ एंगल निकाले थे तो यहां पे कोस A नहीं होगा यहां का एंगल अगर यहां पे मालो के 120 डिग्री हो जाता तो आप कोस 120 डिग्री नहीं लिखते आप और यहां पे क्या होगा साइन ए पी पॉइंट पे समझ में आ गया बच्चो दूसरा देखो दूसरा देखो बच्चो के हमारा जो पार्टिकल है वो ठीक है बई तो पी पॉइंट पी टू पे मान लेतें के हमारा पार्टिकल अब पहुचा यहां पे बई ज्यादा बेट रहेगा कि मैं वाइट वाला ही कलर यूज़ करूँ यह है हमारा पी टू बच्चो ठीक है और हम लेट ऐस कंसिडर यह हम कंसिडर कर लें के यह जो हमारा एंगल बना है बच्चो वह एंगल भी कोई भी एंगल बना है हमें नहीं पता कितना है बस वो उसका मैंगनिटूड भी है मतलब अब यह हमारा एंगल होगा यहां से लेकर के अब हमारी यहां तक की आर्प का उसका जो मैंगनिटूड होगा बच्चो वह होगा भी मान लेते हैं ठीक है और यह वाला जो पॉइंट है उसको हम कंसीडर कर लेते हैं P2 और क्या आप मुझे बता सकते हैं के यहां पे जो कोडिनेट होंगे वो कोस का कोडिनेट तो होगा बच्चो कोस A प्लस B नहीं हो जाएगा बोलो कोमा साइन A प्लस B ठीक है न यहां तक तो एंगल P1 तक तो चल करके A आया था और आगे यह B और एंगल एंड इसमें हो गया है समझ गए आप लोग ठीक है न अब एक सिच्वेशन और ले रहे हैं के इधर से जो हमारा पार्टिकल है न अब वो क्लोकवाइज मूग करना उसने शुरू किया और पार्टिकल जो था हमारा वो माल लो के यहां से लेके और इस पॉजिशन पर आगया बच्चों अब अगर उसने अंटी क्लोकवाइज मूग किया है तो यह वाला एंगल ठीक है न इस वाले एंगल का जो मैं मेगनिटूड रख रहा हूं वो माइनस बी के इक्वल रख रहा हूं नहीं आया क्या समझ में मतलब जितना भी हमारा इधर चल ले थे ना हमने उतना ही भी जीरो से लेकर के क्लोकवाइज हम मूग करगे मान लो नहीं आया क्या समझ में ठीक है और इस वाले पॉइंट को हम कंसीडर कर रहे है पी थ्री तो और पी थ्री के जो कोडिनेट है बच्चो वो मैं लिखूंगा कोस माइनस बी क्योंकि ये वाला एंगल माइनस बी है बच्चो ठीक है ना कहां से लेकर के कहां तक यहां से लेकर के यहां तक जो है एंगल है हमारा माइनस बी क्लियर ठीक है ना और यहां पे फिर साइन का भी तो माइनस बी होगा तो यहां की कोडिनेट कोस कोमा साइन भी ठीक है ना इतनी बात समझ में आई यह सर अब हम नेक्स्ट बात यह देखें कि इक्वल कोड सब्टेंडिड इक्वल एंगल एड दा सेंटर तो इक्वल कोड देखो क्या बच्छो कि यह जो एंगल भी है एंगल भी है इसकी जो कोड होगी इसकी जो कोड होगी ना वो क्या यह नहीं होगी एक तो यह वारी होगी और अगर मैं इसकी बात करूँ यहां से ले के यहां तक की यह थोड़ा सा मुझे इसको इरेज करना पड़ेगा फिर से और शेफ फिर से लेनी पड़ेगी है ठीक है भई तो यह इसके साथ यह इसके साथ है ना एटेच है ठीक है बच्चो यहां पर मिली हुई है यह मतलो ठीक है ना यह मिली हुई है इदर से तो अभी देखो रफ डाइग्राम बन रहा है यह देखने में ऐसे लग रहा है कि अच्छा इस पॉइंट को अपन नाम दे लेते हैं पी फोर इस वाले को तो कोड जो हमारी पी थरी सोरी हमने जो है ना यह वाली जो हमारी कोड बने थी हमने इसमें एडिट कर लिया वो गलत बन गी थी ठीक है न हमने पी वन से पी थरी को मिला दिया और पी टू से पी फोर को ठीक है बच्छो अब हमें पता है के इक्वल कोड सब्टेंडिड इक्वल एंगल एड़ दा सेंटर यह नाइंध क्लास में हमने पढ़ी थी बच्छो तो अब एंगल हमारा आगर मैं एंगल की बात करूँ तो एंगल P1 और सेंटर को हमने O मान रखा है भई सेंटर हमारा O है तो P1 O P2 ये वाला जो एंगल है है ना एंगल देखो तो P1 O P2 is equal to में है एंगल P3 O P4 बोलो क्या लिख सकता हूँ डाइग्राम के मानने हुए पर हमें नहीं जाना है डाइग्राम तो हमने लेट किया है बच्चो के ये देखने में ऐसा दिख रहा है के भी ये 90 प्लेस है और ये वाला इतना है तो डाइग्राम तो हमने रफली ड्रॉ किया ना बच्चो रफ सकेच है हमारा ये है ना समझे के नहीं समझे के तो हमने ये वाला तो जो है ना एक्चोल में हमारा एंगल B है ये वाला तो हमारा एंगल B है और ये वाला एंगल माइनस B है बट ये मैगनिटूड वाइज तो बराबर ये इनकी डिरेक्शन ही अलग है ना बस ये ये नहीं समझे तो अब हम एक काम कर सकते हैं कि ये जो बचा हुआ एंगल है ना ये जो एंगल बचा हुआ है ये वाला दिख रहे हो ये वाला एंगल कौन सा है P O P 3 P 2 O 3 इसको क्या हम दोनों तरफ एड कर सकते हैं बराबरी तो है ये इस इस में इन तोनों एंगल में तो P 1 O P 2 प्लस में एंगल P2OP3, ठीक है बच्चो, इस इक्वल टू एंगल P3OP4 एंड प्लस में एंगल P2OP3, ठीक है बई, क्लियर ना? यस सर, तो इन दोनों को प्लस करेंगे, तो क्या ही एंगल P1OP3 नहीं बन जाएगा? ध्यान से देखो आप लोग और ये वाला एंगल हमारा क्या बनेगा? एंगल P2OP4 नहीं बन जाएगा? यस सर, बलो बनेगा क्या नहीं बनेगा? देखलो आप ध्यान से. यस सर, ठीक है ना? यस सर, तो अब आप ध्यान से देखो, के कोड P1P3 को आप देखो ध्यान से. पी 1 से लेकर के P3 कि अगर अपन बात करें तो, यहां से शुरू करें और यहां तक ले आएं अगर हम उसको. बोलो बई. तो अब ये ये एंगल इसमें, जो हमारा B तक एंगल था ना, अब इसमें एंगल ये वाला एड हो गया, तो कोड भी तो फिर ये होगी. पी 1 से लेकर के P3 तक. तो अब इसको हम क्या लिख सकते हैं? कोड पी 1 एंड पी 3 क्योंकि ये दोनों एंगल बराबर हो गए, तो ये दोनों कोड क्या हो जाएंगी? कौन कौन सी बराबर हो जाएंगी बच्चों? पी 2 से लेकर के P4 बोलो, क्योंकि अब ये वाला एंगल कहा बन रहा है? P2O4, P2O4 मतलब ये वाला एंगल, समझ गए क्या? ठीक है न? इसको मैं अभी रेज़गा हो. तो ये दोनों कोड हमारी क्या हो गई है? बराबर हो गई है. समझ गए बच्चों? पी 1, P3 कोड अगर आप देखोगे ना तो वो सिधी खड़ी हुई दिखाई दे रही आपको. है ना? वो खड़ी हुई है कुछ यू यहाँ पे. और यहाँ पे P1 पॉइंट है और यहाँ पे है हमारा P3 पॉइंट. और P3 के जो पॉइंट है बच्चों वो है कोस मैं येलो कलरी ले लेता हूँ. ताकि आपको अच्छे से समझ में आए. कोस माइनस B है एंड साइन माइनस B. ठीक है बच्चों? और P1 का पॉइंट है अपने पास में बच्चों कोस A, कोमा कोस B. बोलो, सॉरी, साइने. ये दोनों कोर्डिनेट है न? बोलो भी. अब मुझे तुम ये बताओ, कि यहां के जो कोर्डिनेट है, अगर मैं P1, P3 के लिए डिस्टेंस फॉर्मूला अपलाई करूं, अगर मालो कि ये पॉइंट आपका और ये वाला है. अगर मैं इसमें डिस् लिखना पड़ेगा न मुझे? बोलो, भी. डिस्टेंस फॉर्मूला तो ये ही था. नहीं आया समझ में, दोनों तरफ अपन स्केर करते थे. तो यहां पे आप क्या लिखोगे? मैं एकस मीनस में एकस माााााज्यार का प्लड़ा स्केर, प्नस में वाई टू मााान sub вместе मैं आई के बाद समझ में तो कोस ए माइनस माइनस यहां पर यह यह वाइवन को यह तो लूगा आप मैं को स माइनस भी नहीं लूगा बोलो बई, येस सर, नहीं आया के समझ में, और उसका क्या करूँगा, मैं हॉल स्केर करूँगा, नहीं आया के समझ में, y2 minus y1, ये इतना, और प्लस में, अब ये है मेरा x, x2, है ना बई, तो sin a minus, बोलो, तो ये है मेरा x1, sin minus b, yes, समझ गे क्या, और उसका करेंगे हम हॉल स्केर, तो ये क्या है, x2 minus में x1, और ये क्या है, y2 minus में y1 का हॉल स्केर, और जब हम दोनों तरफ इसका share करते थे, तो ये ही तो value मिलती थी अपने को, बोलो भई, yes, yes, और आगर मैं बात करूँ, formula की बच्चो, तो इसको आगे, अब हमें पता है, इसको मैं लिख सकता हूँ, cos a, और हमें पता था formula, की cos minus x is equal to में cos x ही होता है, क्योंकि ये even function है, ठीक है बच्चो, तो लिख सकता हूँ क्या मैं इसको, तो cos a minus cos b हो गया ये, बोलो भई, और उसका whole square, और ये रहेगा मेरे पास में, sin a, और हमें पता है, sin minus b is equal to में, minus sin b होता है, yes sir, तो plus sin b हो जाएगा, plus sin b, ठीक है बई, और इसका हो जाएगा whole square, बोलो, yes, तो क्या मैं इसको open कर दूँ, yes sir, ठीक है बई, जब मैं open करूँगा, तो मेरे पास में ये आजाएगा बच्चो, cos square a, plus sin square b, आएगा ना, minus में two cos a, and cos b, sir, cos square b नहीं आएगा, तो ये हमारी mistake थी, cos square a, cos square b, minus में two cos a, and cos b, ठीक है बच्चो, yes sir, ये आगया हमारा इतना, और plus में, sin square a, plus में, sin square b, and plus में two, sin a, sin b, yes sir, अब इस में से, ये और ये मिला करके तो 1 हो जाएगा, ये और ये मिला करके 1 हो जाएगा, बच्चो, आगी बास में, ये और ये, दोनों अलग-अलग चीज़े हैं अबने बास, इसमें two common आ रहे हैं, तो अब इसको अपन यू लिख सकते हैं ना, ये वन बन गया और ये वन बन गया, तो one plus one minus में two cos a, cos b, plus, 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 two, मैंने common ले लिया, कोई बात नहीं, two sin a, and sin b, ठीक है बच्चो, अब ये वाली चीज़ हमारी क्या बन जाएगी two, ठीक है ना, ये शू लिख देता हूं इदर, या गई two, और अब इस पूरे में से, जो है ना, यहां पे two, यहां पे two, यहां पे two, तो two common आ रहा है, तो two common मैंने बाहर ले लिया, और यहां पे और यहां पे, अब मैं क्या लिख सकता हूं, one लिख सकता हूं न, तो यहां पे बना गया, और यहां पे तो और यहां पे तो बन रहे गया भई, ठीक है न, इस चीज को ऐसे भी लिख सकते हैं, two, इस minus को, यह minus जो है न, दोनों के लिए common आया था, पूरा, समझगे क्या आप, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, वो आप one वाले equation भी करके ले सकते हो, अगर मैं इसको यू लिख हूं, two यहां पे आ गया, और minus two को मैं common ले लूँ, तो मैं क्या इस चीज को ऐसे लिख सकता हूं, cos a cos b minus sin a sin b, देख सकता हूं न मैं, चालो, इसको equation number one मान लो, और अब हम बात करेंगे, code जो हमारी p2 और p4 की बात करेंगे, समझ गे क्या, तो code जो हमारी p2, p4 को अगर मैं लूँ, तो वो थोड़ी सी कुछ यू है, टेड़ी ऐसे, आगी बात समझ में, तो p2 के कोर्डिनेट क्या है, यहां का कोर्डिनेट है, cos a plus b, sin a plus b, है के नहीं है, और यहां का कोर्डिनेट है, cos x, और, बलो बचो, यहां का कोर्डिनेट क्या है, यहां तो 1,0 है, cos x, sin a plus, yes sir, यहां तो 1,0 है, यहां तो 1,0 है, cos x, sin a plus, yes sir, 1,0 ही ले ले लें, क्योंकि अपने को पता है, इदर का कोर्डिनेट यह है, तो अब हम इसमें फिर से distance formula अपलाई करेंगे, यह code थी हमारी, अब हम distance formula के लिए क्या करेंगे, यह वाला हमारा, 1 minus में cos a plus b, cos a plus b, यहां पर लिखेंगे all square, ठीक है न, और फिर अगला कोर्डिनेट हमारा है, 0 minus में, sin a minus b, sorry, sin a plus b, बोलो समझ में आया के नहीं आया, बोलो बच्चो, यह हमारा y2 minus में y1, और यह तो x का कोर्डिनेट है, x2 minus में x1, समझ गे क्या, और उसका whole square, yes sir, ठीक है न, बच्चो, तो, अब हम अगर इसको खोलेंगे, तो हमें क्या, क्या मिलेगा, अब यह 1 minus में, तो 1 का तो 1 आएगा, और plus में, cos square a plus b, नहीं आया का समझ में है, नहीं, अरे, इसका whole square भई, इसको a माननो, इसको b माननो, a minus b का whole square, and minus में, 2 cos a plus b, नहीं आया समझ में, यह तो whole square खुला है, इसका, इसका खुला है, y2 minus में y1 का, और अगर हम इसका whole square खुलेंगे, तो 0 को तो लेने की जरूरती नहीं है, के लोगे, बोलो बई, तो sign square a plus b हो जाएगा, ठीक है ना, तो अब हम ये वाला, और ये वाला तो 1 बन गया, और ये 1 बना करके 2 बन जाएगा, तो 2 minus में, 2 cos a plus b बन गया, क्या इतनी बात समझ में आई, अब आप equation number इसको मान लो 2, ठीक है बही, और अगर हम इन दोनो equation को क्या equal रख सकते हैं, क्योंकि ये दोनो code equal थी, ये codes equal थी, है ना, क्योंकि पहले वाली ये वाली जो code थी, वो थी हमारी, P1 से लेकर के P3, का होल स्केर था ये, और ये वाली code हमारी क्या थी, P2 से लेकर के P2, P4, और ये दोनो equal हैं, तो हम इन दोनों को equal रख सकते हैं, के नहीं रख सकते हैं, बोलो बच्चो, तो 2 minus 2 cos A cos B minus sin A sin B is equal to में, अब ये वाली code रखेंगे, 2 minus 2 cos A plus B, बोलो बच्चो, ये मेरी खाल से cancel हो रहा है, हो रहा है के नहीं हो रहा भई? अरे बच्चो हो रहा है, cancel? तो हमने, हमारा पहला जो formula है न, वो हमने invent कर लिया, बच्चो, के cos A plus B जो होता है न, वो होता है, cos A plus B is equal to में होता है, बच्चो, cos A cos B, ठीक है, minus में sin A sin B, ये हमने एक तरह से formula की invention कर लिया, ये आया कैसे ही ये अब हमें पता चल गया, बोलो बच्चो, ये सर, ठीक है न, ये सर, फर्मूला जो है न, cos A minus B का, cos A minus B का formula अब हम invent करेंगे बच्चो, ठीक है, क्या, आप, इसी formula के अंदर जो है न, जो हमारा यहाँ पर B था न, बस उसको minus B रख दो, जैसे देखो, for example, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, cos A plus में, है न बई, minus B लिख सकता हूँ मैं इसको, additive inverse का याद है, बस यहाँ पर क्या आ आ गया आपका, formula तो उपर plus वाला ही है बच्चो, समझ गे क्या, क्या तुम लोगों ने A plus B plus C का whole square वाला formula किया है, लेकिन अगर तुम्हें कहीं ऐसा मिल जाए तुम्हे formula के A minus B plus में C, तो यह formula तो अभी भी वही का, वही रहेगा, बस यहाँ पर plus का रख दो, यह वाला minus का रहे गया, तो जहाँ जहाँ पर formula आएगा, वहाँ पर minus B नहीं रख देते थे, यहाँ पर तुम्हें पॉलिनोमियल में इस तरह के question बहुत सारे किये थे, तो बात अभी भी भी यही आगी, additive inverse और क्या होता है? है ना? समझे गया अब, तो अभी भी बात वही कि वही है, यह जो formula है ना, वह submission में ही है, बट यह वाली value हमने just क्या ले ली, minus B के ले ली, अब आप ध्यान से देखो, हम इस formula को क्या लिखेंगे, cos A, ठीक है ना, और अब यहाँ पर क्या था, cos B था ना, यहाँ पर हम क्या रखेंगे, cos minus B रखेंगे, नहीं आया क्या समझेंगे, क्या रखेंगे हम, cos minus B, minus B, ठीक है ना भी, अब बीच में क्या था, हमारे पास minus का sign था, इसी formula में रखेंगे हम इसको place वाले में, minus का, अब अपने पास में क्या है, अपने पास यह क्या है, sin A, minus में sin A, sin B, sin minus B, ठीक है ना, और यहाँ पर क्या हैगा, sin minus B, अब हमें पता है, कि sin minus X, जो है ना, वो क्या होता है, minus sin X होता है, वो minus sin X, ठीक है ना, तो अब आप ध्यान से देखो, यह वाला जो B है ना, इसको plus बना देगा, तो यह finally formula हमारा जो है, वो cos A, और हमें पता है, cos minus X, cos X ही होता है, नहीं आया का समझ में, आया के नहीं आया है, तो यह तो cos B ही हो जाएगा, और यह वाला बन गया हमारा plus का, और जो आयाएगा sin A, sin B, आगी बात समझ में, तो finally हमें यह बात पता चली, के cos A minus B, जो है ना, nothing but cos A cos B plus sin A sin B, यह है हमारा बच्चों दूसरा formula, आगी बात समझ में, पहला था हमारा यह वारा formula, ठीक है, तो इन दोनों को मैं highlight कर दूँ, यह है हमारा first, लेकिन आप दूनों में ध्यान से देखो बच्चों, के basic difference क्या है, दूनों के formula में, के जहाँ पर यहाँ पर minus है ना, अब मैं बताऊं तुम्हे, यह बात तुम्हे स्कूल में बताई जाती है, के बस यह चार formula है, और इनको लिख लो, नहीं आएं के समझ में, और इनको याद कर लो, उतको बच्चा confused रहता है, के यह क्यूं है, कैसे आए, इन से उनको कोई लेना देना नहीं होता, बस बोलते हैं के बस आप इसको याद कर लो, तो याद करने से ज्यादा बैटरी यहता है, के अगर आप इनको अच्छे से समझोगे ना, तो ट्रिगनो अच्छे से दिमाग में घुसेगी, और फिर तुम्हे फिजिक समझने में भी इसी होगा, तो दोनों की symmetry देखो बच् माइनस बी याद करने की दिक्कत ने रहेगी, क्योंकि यह यहाँ पे जो technical point आया था ना, इसका माइनस बी से यह प्लस हुआ, तो तुम्हे याद रहेगी यह वाले बात, समझे क्या, तो अब हम बात करें बच्छो साइन अ प्लस बी की, ठीक है ना, ले साइन अ प्लस बी क अगर मैं साइन अ प्लस बी को ले रहा हूं बच्छो, तो क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, कोर्स 90 डिग्री माइनस अ प्लस बी बोलो बई अब तुम 90 को तो मान लो ए और ए प्लस बी को मान लो तुम B थोड़ी देर करें, वैसे ही मान लो नहीं आये का समझ में, या अगर इसको ऐसा नहीं मान रहे हो तो इसको तुम 90 को तो मान लो X और इसको मान लो Y तो यह फॉर्मूला तुम्हे ऐसा नहीं लिखाई दे रहा, देखो यह वाला कोस A माइनस B वाला तो अब अगर मैं यहां पर इस फॉर्मूले को ऐसा लिखूँ कोस A कोस B तो लिखूँ आप मैं इसको यानि के कोस 90 डिग्री लिखूँगा नहीं आया समझ में तो जो है न कुछ गड़बड हो जाएगी भाई नहीं आया के समझ में मैं अब इसको थोड़ा सा और दूसरे तरिके से लिख सकता हूँ कि इस फार्मूले को कोस 90 माइनस A माइनस B को क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ कोस 90 माइनस A ठीक है बच्चो अरे बच्चो लिख सकता हूँ क्या अब इसको इसको इसी फार्मूले में कनवर्ट कर सकते हैं तो मैं अब इसको कैसे लिख सकता हूँ इसी फार्मूले को मैं लिख सकता हूँ इसको तुम मानलो X और इसको तुम मानलो Y इतने दो, तो अब ये फॉर्मूला मेरा बन जाएगा, मैं इसको लिखूँ एक मिनिट, कोस एक्स, प्लस वाला फॉर्मूला था ना अब ये, नहीं आया का समझ में, कोस एक्स, कोस फाई, माइनस, साइन एक्स, साइन वाई, मैंने एक स्टेप बढ़ा दिया, ताकि तुमार समझ में आया है, तो अब कोस एक्स को हमने क्या मानना, 90 माइनस ए, और कोस वाई को हमने क्या मानना, माइनस बी, बोलो भई, सफिर माइनस का साइन, और साइन को, साइन एक्स अपने पास में क्या है, 90 माइनस ए है, और साइन वाई कितना है बच्चो, वो तो माइनस बी है, माइनस, येस सर, नहीं आया समझ में, आगया सर, ओके, तो कोस 90 माइनस A क्या होता है, साइने होता है, येस सर, नहीं लिख सकते क्या, कोस 90 माइनस A, साइने, ठीक है बच्चो, साइने, इंटू कोस B, इंटू में, अब कोस माइनस X, कोस X ही होता है, आगी क्या बास समझ में, तो कोस B, माइनस, अब आप ध्यान से देखो, ये वाला जो फार्मॉला है ना हमारा, इसको प्लस बना देगा, समझ गे क्या, तो ये साइन 90 माइनस A होता है, बच्चो, कोस A, और ये बन गया हमारा साइन B, क्या तुम्हारे समझ में आया, तो साइन A प्लस B, इस इक्वल टू में हुआ, साइन A कोस B, प्लस में कोस A, साइन B, समझ में आई बात, अब हम बात करेंगे, साइन A माइनस B की, सार, यहां पर माइनस आ जाएगा, ठीक है बच्चो, तो बस उसी तरह से, अब हमने करना कुछ भी नहीं है, आप इसको यू लिख सकते हो, साइन A, प्लस में माइनस B, ठीक है न बच्चो, बोलो लिख सकते हैं को नहीं लिख सकते हैं, तो, इसको अब मैं लिखुँगा, साइन A, कोस B, कोस माइनस B लिखुँगा, ठीक है न बच्चो, प्लस में, कोस A, एंड, साइन माइनस B लिखुँगा, मैं अब इसको, समझगे क्या, हैं बच्चो, साइन A माइनस B, फाइनली हमारा बन जाएगा बच्चो, ये तो, इवन फंक्चन है, तो, साइन A, और कोस माइनस B, कोस B ही होता है, बार-बार मैं इसको बता रहा हूँ, आप लोगों को, क्योंकि ये इवन फंक्चन है, खीक है न, और अब ये गलती कर दी, देखो मैंने, बाहरी गलती कर दी, साइन माइनस B माइनस साइन होता है, लेकिन मैंने तुरंट मोक्के पर पकड़ लिया उसको, कोस A एंड साइन B, यहां पर लिख रहा हूँ मैं, साइन माइनस B is equal to में माइनस साइन B होता है, उसकी वज़े से ये वाला साइन हमारा माइनस का हो गया ठीक है बच्चो तो हमने ये दो फॉर्मूले और इन्वेंट कर लिए तो इसको भी अपन थोड़ा सा कलर दे देते हैं साइन A प्लस B वाला फॉर्मूला बन गया हमारा ये ठीक है बना के नहीं बना और दूसरा फॉर्मूला हमारा ये वाला अब ज्यादा तर जो है न बच्चे इनको बोलते हैं लेकिन जैसे ही आप किसी चीज को खुद बना लेते हो ना तो वह दिमाग में बैठ जाती है फिर हम उसको बोलने ही पारते हैं साइन कैसे आया साइन एक से साइन वाइग्यात को ये का फॉर्मूला बना तो अब मैं इससको क्या लख सकता हूं cos x plus y का formula होता होता है cos x cos y minus sin x sin y होता है यह नहीं होता है तो x हमारा क्या है x तो है 90 minus a ठीक है ना और cos minus a आगे ना तो कोई doubt नहीं रखनी है कोई भी doubt नहीं रखनी है next formula हम tangent a plus b ठीक है बच्चो tangent a plus b होता है tangent a plus tangent b and 1 upon में 1 minus tangent a tangent b अब हम इसको formulate करेंगे इसको बनाएंगे ठीक है बच्चो इसको बनाने के लिए हम क्या करें हम tangent a plus b को जो है ना क्या लिख सकते है sign a plus b लिख सकते हैं बच्चो अरे बोलो आप उनमें cos a plus b yes sir नहीं आए करें तो sign a plus b sign a plus b होता है sign a cos b plus में cos a sin b मेरे नहीं आया कै अभी? अभी अभी तो इंवेंट किया है हमने है और cos A plus b होता है cos A cos B minus sin A sin B आगी पार समझ में बच्चो तो अब हम क्या करें कि यह हमारा न्यूमिनेटर है और यह हमारा डिनोमिनेटर तो अब आप उपर ध्यान से देखो बच्चो आमें चाहिए उपर tangent A फॉर्मूले में तो अब आप ध्यान से देखो यहां पे मैं इसको लिखता हूँ sin A और cos B तो अगर मैं इसको cos A cos B से अगर इसको divide कर दूँ तो यह cut जाएगा और उपर मुझे tangent A मिल जाएगा नहीं आया का समझ मैं तो मैं नियूमिनेटर डिनोमिनेटर को है ना cos A cos B से डिवाइड कर दूँ नियूमिनेटर को भी कर दो और दिनोमिनेटर को भी कर दूँ तो मैं इसको sin A cos B plus मैं cos A sin B और इसके आपन में नियूमिनेटर को भी को से cos B आपन में cos A cos B cos B ठीक है बच्चों और लाइक वाइज डिनोमिनेटर में भी तो ऐसे ही चलेंगे हम cos A cos B आपन में cos A cos B ठीक है बच्चों मैं साइन A sin B आपन में cos A cos B ठीक है बच्चों अब यहाँ से यह कैंसिल हो रहा है और यह कैंसिल हो रहा है और यह तो पूरा ही कैंचिल हो गया इस में से पूछ एंचिल नहीं हो रहा है तो उपर वाली में से इस चीज में से अपने पास रहें बच्च गया एंड टेंजन्ट B हैंड हमने क्या फर्मूला बना लिया भई टेंजन्ट A प्लस B का तो यह फर्मूला आ गया अपने पास रहें बच्चों टेंजन्ट A प्लस B का दोनों तरफ हमारा प्रूफ हो गया है अब हम बात करें tangent a minus b की? Yes, Sir. Sir, इस आई note करना है, Sir. Next formula है हमारा. Tangent a minus b is equal to में tangent a minus tangent b. उल्टा हो गया, देखलो अप। उसमें क्या था हमारा? Yes, same है. Plus. नहीं, same नहीं है. देखो, change हो गया, sign. तो चेंज ओने का देखो कारण क्या है चेंज ओने का कारण भी यह यह कि अब अगर इसका प्रूफ देखेंगे तो इसको क्या हम ऐसा लिख सकते हैं बच्छो तर बी कि जिगा है माइनस बिना TANGENT A minus B is equal to sin A minus B पहले उपर plus का चाँ रुख जा रुख जा रुख जा रुख जा ठीक है ना भई, आप उन में cos A minus B, तो cos A cos B plus sin A sin B, ठीक है भई, समझगे क्या, अब आप ध्यान से देखो, उपर फॉर्मूले में आपने को टेंजेंट A चाहिए, तो यहां पर उपर यह हमारा नियूमिनेटर है ना, तो यह है sin A cos B, तो मैं ऐसे के साथ में इसको cos A cos B के साथ इसको डिवाइड कर दू, नियूमिनेटर और दियूमिनेटर को, तो मुझे कट करके यहां पर टेंजेंट A मिल जाएगा, बोलो भई, लिख सकता हूँ क्या, Yes Sir, तो अब मैं उपर इसको किस से डिवाइड कर दू, नियूमिनेटर और दियूमिनेटर को, यह हमारा नियूमिनेटर है और यह दियूमिनेटर, तो उपर मैं लिखूँ हा, sin A cos B, आप उन में बोलो क्या लिखूँ, cos A cos B, Yes Sir, okay, minus cos A, sin B, आप उन में cos A cos B, ठीक है, अब पूरे का नियूमिनेटर और नियूमिनेटर और नियूमिनेटर है फिर cos A cos B, आप उन में क्या लिखूँआ, cos A cos B, ठीक है न बई, Yes Sir, plus में sin A, sin B, आप उन में cos A cos B, ठीक है बच्चोँ, करें कुछ कट पिट रहा है, Yes, Yes Sir, Yes Sir, और यहां से कुछ नहीं कट रहा, तो इसका तो बनेगा टेंजेंट A, बन गया ना टेंजेंट A यह वाली चीज, यह क्या बन रहा है, माइनस में, Yes Sir, टेंजेंट B, आप उन में 1 प्लस, टेंजेंट A, टेंजेंट B, रूप हो गया, टेंजेंट A इंटू टेंजेंट B, आगी बात समझ में, तो यह फॉर्मूला हमारा, Yes Sir, फॉर्मूला हमारा दोनों आगे बई, टेंजेंट A और टेंजेंट B का, ठीक है, अब हम बात करेंगे, कोट A प्लस B की, आगी बात समझ में, तो कोट A प्लस B, हमारा, क्या लिख सकते हम बई इसको, कोट A प्लस B पहले देखो, पहले देखो, फॉर्मूला होता है अपने पास में, कोट A का, कोट A, कोट B, माइनस वन, उल्टी होगी ना, टेंजेंट के कंपेर में चीजें, निया आए बात समझ में, और नीचे होगा, कोट B, क्योंकि देखो, टेंजेंट कोट का उल्टा ह होता है, तो इसका ये ठीक उल्टा हो रहा है, देख लो आप, समझ गए बच्चो, तो ये हमें प्रूव करना है, ये हमें अब प्रूव करना है, और हम जानते हैं, के कोट A प्लस B को, अब मैं सिधा लिख दू भई, कोट A प्लस B, अपन में, साइन A प्लस B, बोलो तो इसको मैं लिखने है, कोट A, कोट B, माइनस साइन A, साइन B, समझ गे क्या बई, समझ गे क्या, और इसको मैं, साइन A, कोट B, प्लस में, कोट A, साइन B, समझ गे बई, साइन A, प्लस B का फॉर्मुला है, आप ध्यान से देखो, यहां पे ना नुमिनेटर का यह वाला पार्ट पकड़ो, यह वाली टाम, और इसको चेक करो, हमें यहां पे चाहिए कोट A, तो यह है बच्चो कोस A, एंड कोस B, तो समझ में आगी होगी बात, तो अगली टाम यह से पकड़ देखो, पिर इसको अपन, साइन A, एंड साइन B, अपान में, साइन A, साइन B, आगी बात समझ में, और निच्चे क्या लिखूंगा, साइन A, साइन B, ठीक है बई, अपान में, साइन A, साइन B, माइनस, नहीं, प्लस, कोस A, कोस B, अपान में, साइन A, साइन B, पोलो बच्चो, तो कट पिट रहा है कुछ से, यहां से क्या कट रहा है, यहां से कुछ कट रहा है क्या, कुछ नहीं कट रहा है इदर से तो, देखो, मिस्टेक हो गई, बहुत बड़ी, हमने डिवाइड करना था, साइन A, कोस B से, है ना बई, साइन A, कोस B से, कोस B आना चाहिए हमारे यहां, मिस्टेक, पकड़ी गई, यहां पे सभी जगाए पर, फॉर्मूले में एक और गड़बड, यह वाली, यह वाली गड़बड, साइन A, कोस B यहां पे गड़बड है, और कोस A, यहां पे साइन B आएगा, इसको यहां पे साइन B था, तो इसको ठीक करेंगे, साइन A, कोस B, साइन A, साइन B लिखेंगे इसको तो, और इसको भी साइन A, साइन B लिखेंगे, ठीक है ना, इसको लि लिखा गया स्पाइल यहां पे है यह को से साइन भी यह सब और यहां पर भी थीक है ना तो अब वह ना अगर गलती होगी तो तुरंथ पकड़ी जाएगी रटे में नहीं पकड़ी जाएगी कभी रटे में आदमी लगाता चलेगा रटा नहीं था इसलिए गल्ती तुरंथ पता चलेगा यह बनना चाहिए तो यहां से कैंसिल हो रहा है कुछ वई यहां से कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है यहां इसे मिल रहा है अपने को कोट a कोट b कोट एकोट भी मिल रहा है देखो ना इतनी चीज तो कोट बन गई यह यह वाली कोट बी तो कोट एक और निच्छे हमें यहाँ पर मिल रहा है और निच्छे हमें यहाँ पर मिल रहा है अच्छा तो बिल्कुल सेम उसी तरह से होगा कोट ए माइनस बी का वो में नहीं करवा रहा हूं वह आप लोगों ने खुद ट्राई करना है आगी बात समझ में है तो यह एक्च्छल में न यह इस चीज के प्रूफ नहीं होते है यह हमने कुछ चीजे खुद इन्वेंट कर लिए यह मैं आपके लिए चोड़ रहा हूं कॉस्च्छन मार के से अगला फॉर्मूला आओ नेक्स्ट फॉर्मूले पर आजाओ सरस्टिकेंद लारों नहीं सिकेंड का नहीं लेते बच्छो अगला फॉर्मूला आपने पास तेंजेंट फॉर्मूला और प्लस ए और यह जो हमारा फॉर्मुला होता है बच्चो वन प्लस में टेंजेंट ए अपॉन में वन माइनस टेंजेंट ए ठीक है ना बच्चो ठीक है बई तो अब हम इसका प्रूफ लिखेंगे के टेंजेंट 45 ए को हम आमें फॉर्मुला ए प्लस बी का हमने इन्वेंट कर लिया था ना तो फोर्म्ला था आपने पाफ में, gentleman A plus tangent B 1 minus tangent A tangent B तो tangent 45 लिखुआ, ठीक है बचो, और plus में लिखुआ मैं tangent A और निचे लिखुआ मैं, one minus tangent 45 degree into में tangent A बोलो लिखुआ के निखुआ, हमें पता है कि tangent 45 1 होता है और यह बन गया बच्चो टेंजेंट A और निचे 1 माइनस में यह 1 बन जाएगा बोलो बच्चो और निचे बन जाएगा यह सर्ट टेंजेंट A तो फॉर्मूला आपने बना लिया 45 प्लस A का स्पेशल फॉर्मूला है यह ठीक है भई? सैर फॉर्मूला हमारा टेंजेंट A माइनस टेंजेंट B वाला फॉर्मूला था तो 45 डिग्री माइनस A तो अब यह उल्टा हो जाएगा 1 माइनस में टेंजेंट A और निचे हो जाएगा 1 प्लस में टेंजेंट A प्लस का निचिए आजाएगा आगी क्या बाद समझ करें बच्छो क्यों क्योंकि टेंजेंट A माइनेस B का फॉर्ण हो टा नी होगा था जो टेंजेंट 45 minus minus लिखेंगे माइनस लिखेंगे 1 plus में 1 plus टेंजेंट 45 इंटेंट A समझ गे बच्चो नेक्स्ट फॉर्मूला है पहला फॉर्मूला है साइन अ प्लस बी इन्टू में साइन अ माइनस बी ठीक है बच्चो ये होता है हमारे पास again ठीक है बच्चो और दूसरा फॉर्मूला होता है इसी काई इसी सिक्वेंस में कि कोस अ प्लस बी इन्टू में कोस अ माइनस बी ठीक है बच्चो ये होगा हमारा कोस केर अ minus cos square b तो इसको अब हम proof कर लेंगे पहले पहला करेंगे फिर दूसरा करेंगे ये वाला तो हमें पता है बच्चो के sin a plus b का formula मैं सिधा लिख रहा हूँ क्या होगा sin a cos b plus में cos a cos a sin b ठीक है बच्चो यहां पे लिख दिया और sin a cos b minus sin a cos b ठीक है बच्चो अब मुझे तुम इसकी multiply करके final जो result आएगा न वो बता दो क्या आएगा बोलो भई क्या करूँ मैं ही करूँ क्या multiply देखो इसको इसके साथ करोगे इस वाली time के साथ में करोगे तो यहां पे हमने फॉर्मुले में थोड़ इसी mistake होगी flow flow में लिखते time तो cos a sin b ठीक है न अब इसकी multiply करो इसको अगर करोगे तो क्या आएगा sin square a ठीक है बच्चो और क्या बनेगा यह cos square b और फिर अब इसको इसके साथ करोगे तो minus में क्या आएगा cos square a cos square a नहीं आएगा cos square a cos square a क्योंकि यह a plus हो गया यह a plus b और यह a minus b sin square b ठीक है न cos square a sin square b sin square b ठीक है न बच्चो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं अब आप जान से देखो cos square b सुनो कहां पे हाँ यहां पे भी आएगा yes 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 तो cos square b को जो है न हम क्या लिख सकते हैं बच्चो 1 minus sin square b लिख सकते हैं yes sir 1 minus sin square b लिख सकते हैं minus में अब इसको क्या लिख सकते हैं cos square a था इसको हम क्या लिख सकते हैं 1 minus cos square b ऐसा लिख सकते है ठीक है न तो अब इसकी इसको आप अंदर multiply कर दो ठीक है भई sin square a क्या क्या मिलेगा आपको sin square a sin square minus sin square a sin square b sin square a sin square b sin square b and cos square b कुछ कट रहा है क्या बोलो बच्चो अब इसमें से अपनी कोई भी time cancel नहीं हो रही है तो हमने sin square b को change किया न तो हमें यहाँ पर कोई भी time हमारी cancel नहीं हो रही है तो इसकी बजाए हम ये करें कि इसको कर दें 1 minus 23 इसको हम erase कर दें और इस वाली time में जो हमने लिया था इसको हम change कर दे 1 minus sin square a ले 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 बच्चो ठीक है न और इसको लिख दिया हम sin square b ठीक है तो अब हम multiply करें इसको यह मिलेगा हमें sin square a minus sin square a and sin square b ठीक है क्या मिलेगा बागी yes sir minus sin square b यह बनेगा sin square b और minus sin square a sin square b sin square b तो यह वाला जो है ना minus का हो जाएगा और यह वाला plus का हो जाएगा यह minus खतम इदर से ठीक है बच्चो अब यह इससे हमारा cancel हो गया और हमें मिला sin square a minus sin square b ठीक है बच्चो तो उसी तरह से यहाँ पर आपने cost का formula apply कर लेना है और एक time आपने इसकी change कर लेना तो दूसरा formula आपने फुट try करके देखना है ठीक है बच्चो तो ये जो फॉर्मले है ये आपको लर्न हो जाने चाहिए और फिर हम next lecture में हम आगे कुछ और formula है उनको इन्वेंट करेंगे ठीक है किस